यह बर्च reduction का question था जिसमें यहाँ पे देखे पहले यह electron donating group है तो सबसे पहले यहाँ पे और यहाँ पे जो double bond होगा उसको reduction नहीं करेगा तो यहाँ पे देखी यह दोनों bond preserved है उसके बाद ozonalysis कर दिया है simple तो जो stereo chemistry यहाँ पे रहेगी वही chemistry यहाँ पे same रहेगी मतलब कोई changes नहीं होगा तो यह जो जैड बनेगा यह एलकीन बनेगा यह जैड ही बनेगा क्योंकि यह यहाँ से reduction होगा simple और यह double bond यहाँ से reduce होकर कि यहाँ double bond O बना देगा यह complex बन जाएगा then इसके बाद यह आपका था heterocyclic compound से तो यह सबसे पहले आपको O80- दिया हुआ था simple यहाँ से आप H plus release करके यह methyl group आप बनाएंगे then यह फिर एक carbonyl carbon पर attack करके यह यहाँ से CO80 निकाल देगा then इसके बाद यह hydrogen के साथ palladium के साथ इसका reduction हो जाएगा ACoH के presence में और यह NH2 बना जाएगा यहाँ NO2 and then फिर यह cyclize होकर के this product देगा यह इसके बाद यह question था कि glucose का पूछा हुआ था H plus SCL और acetone के presence में तो अगर open chain cyclic open form अगर गुलकोज का होता है तो यह अगर यह दो फर्म में रह सकता है एक होता है फिरनोस फॉर्म दूसरा होता है इसका normal cyclic form जो six membered ring बनता है यह नहीं बन पाता है product जबकि यहां पर आप देखोगे जब H plus लेगा तो यह H plus और acetone के presence में यहां पर add हो जाता है तो यह simple इस form में यह reaction देगा इसके बाद यह direct question था BBNQ और H2O2NAOH यह simple यह hydroborneation reduction था यहां पर तो यह यहां पर अगर इसके बाद MSCL यह NET3 यह NET 2012 का question है जो कि 4 marks का question है यह directly repeat किया question था यहां पर simple यह below the plane से attack करेगा इस position पर उसके बाद यह simple hydroborneation हो जाएगा फिर यहां पर MSCL है तो यह यहां पर अच्छा living group हो जाएगा MS आके attack हो जाएगा देन यह COET यहां पर इसको reduce करके यहां पर attack करके यह double bond बना देगा ठीक है उसके बाद यह question था यह simple आपका सुनगा सीरा reaction है यहां पर यह alkyne terminal alkyne है जो कि H plus दे सकता है इस प्रस दे करके यह यहां पर बोराण जुड़ेगा और फिर यह आपकी जो alkyne मिलेगी यह alkyne मिलेगी यह simple question था और वो question जिसके बारे मैं आपसे discuss कर रहा था कि एक function दिया हुआ है इसमें H की value दिया हुआ है और आपको percentage इरा निकालना है तो सबसे पहले आप average value निकालोगे energy का 0 to A के बीच में तो वहाँ पर आप size star hamiltonian into size dx करोगे तो H की value आपको दिया हुआ होगा जो कि आप यहां से मतलब kinetic energy दिया हुआ होगा simple क्योंकि उस range में 0 से A के बीच में potential energy 0 होगा तो आप simple यहां पर H की value यह रख करके इसको solve करके आप percentage इरा निकाल सकते हो तो average energy की जैसे value आ जाएगी ठीक है यह आ गई suppose 5H square upon 4 pi ma square उसमें यह आपका करके यह simple इसी तरीके से हो जाएगा देन आपका यह complex था यहां पर lithium base दिया हुआ था THF के साथ तो यह simple यहां पर क्या करता है lithium यह minus हो जाएगा यहां पर यह negative चार देन यह फिर यहां पर जा करके attack करके यहां पर जूड़ जाएगा ठीक है फिर यह के है जो कि यह base है base के presence में यह ring यहां पर open हो करके और यह इसके साथ जूड़ जाएगी ठीक है तो यह product बनेगा उसके बाद एक fragmentation का question था तो fragmentation के quiz में यह SCL के presence में पहले यह Robinson Illumination होगा यहां पर सबसे पहले सदिक condition में यह जैसे हमारा Eldor Condensation होता है वैसे ही simple होगा यह product बनेगा देन इसके बाद यह fragment होगा और यह तोट करके ring trimember और यह इस तरह से बन जाएगा so thank you guys all for watching this video thank you so much we will meet again in next video